राजधानी जयपुर में जयपुर ग्रेटर और हेरिटेज नगर निगम की ओर से इस बार दीपावली से पहले बीस हजार रोड लाइटें लगाने की तैयारी की जा रही है, जबकि शहर में पहले से बंद पड़ी रोड लाइटों की किसी ने कोई सुध नहीं ली। आलम यह रहा कि बारिश के बाद से शहर की हर गली में कई लाइटें बंद पड़ी हैं। मुख्य बाजारों के साथ साथ मुख्य मार्गों में भी लाइटें बंद होने से अंधेरा कायम है। हेरिटेज नगर निगम क्षेत्र की बात करें तो यहाँ आठ सौ से ज्यादा लाइटें बंद होने की शिकायतें तो खुद आम जन ने दर्ज कराई हैं। वहीं जयपुर ग्रेटर नगर निगम क्षेत्र में लोगों ने तीन हज़ार से अधिक रोड लाइटें बंद होने की शिकायत कॉल सेंटर पर फोन करके दर्ज कराई हैं। हेरिटेज नगर निगम में सबसे अधिक रोड लाइटें सिविल लाइंस जोन क्षेत्र में बंद पड़ी हैं। यहां करीब तीन सौ लाइटें बंद होने की जनता ने शिकायत दी। आपको बता दें, वहीं हवा महल आमेर जोन क्षेत्र में भी करीब तीन सौ रोड लाइटें बंद होने की जनता से शिकायत दर्ज करवाई गई है। वहीं दोनों निगमों ने ही सुध नहीं ली है, परेशानी का सामना आम जनता को करना पड़ रहा है। ऐसे ही हाल है आदर्श नगर जोन और किशनपोल जोन क्षेत्र के। इसी तरह जयपुर ग्रेटर नगर निगम क्षेत्र में करीब दो हज़ार एलईडी लाइटें बंद होने की बात बताई जा रही है, जबकि एक हज़ार सोडियम और ट्यूब लाइटें बंद होने की भी बात सामने आई है। वहीं जयपुर ग्रेटर नगर निगम विद्युत समिति चेयरमैन सुखप्रीत बंसल ने बताया कि ग्रेटर क्षेत्र में अट्ठाईस सौ से अधिक रोड लाइटें बंद हैं।